अज हम जैसे यो डिसाइन वाला है मैं आपको दिखाया था कैसे बनाना तो मैं आपको दिखाते हूँ इसके बीच में पैच कैसे तयार करना है तो यहां पर हमने क्या किया है जैसे के कपड़े लिए और इसके बीच में हमें यहाँ पर हमें क्या करना है इसके बीच में जो गले के बीच में पैच लगाना है तो पहले हम पैच तयार करेंगे फिर इसके बीच में लगाते हैं अब यहाब हमने जैसे आप चाहे तो इसको राउंड शेप में भी बना सकते हैं या इस तरह से वी शेप में भी बना सकते हैं तो यहाब हम राउंड शेप में बनाएंगे तो पहले हम इसको इस तरह से स्टीच करेंगे अब यहां पर हमें क्या करना है जैसे हमने यह सिला ही लगाई है वहां पर हमें इसको कट करना है अब गोलाई में हमें चोटे-चोटे कट लगाने हैं अब यहां पर हमें इस तरह से इसको फोल्ड करना है अब यहां पर सब्ड़न तरह में पराई से करना यहां यहां है अब यहां पर अड़ करना है पार रंट पार्वा। पार्वार इस तरह से हमने यह पैज जो है वो तयार किया है अब यहाँ पर हमने यह पैज तयार किया है इसे हमें इस तरह से रखना है सिंटर पर और इसके उपर हमें यह सिलाई लगानी है इसके उपर हम पहले सिलाई लगाते है यहाँ पर हमें किनारी पर सिलाई लगानी है यहाँ पर लगानी है इस तरह से हमने यह पैच जो है वो लगाया है अब यहाँ पे हमने यह जो पैच है वो लगाया है इसके बीच में हमें यह चोटा वाला पैच लगाएंगे तो यहाँ पे मैंने आपको यह पैच वाला गला कैसे बनाना है यह मैंने आपको दिखाया है तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फर